बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ patta gobhi aloo की ऐसी भाजी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो कि बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और बहुत टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए। सबसे पहले patta gobhi को कट करके और टमाटर हमने यहाँ पे दो ले लिए हैं, उसको कट करके हम एक बड़े से बर्तन में पानी लेंगे और ये दोनों चीज़ को इसमें ऐड कर देंगे और इसको पाँच से सात मिनट तक अच्छे से हमें उबाल लेना है। तो पाँच सात मिनट के बाद आप देख सकते हैं patta gobhi भी जो है वो नरम हो जाएगी थोड़ी और टमाटर भी जो है वो इस तरीके से हो जाएंगे कि इसका जो छिलका है वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा और आसानी से निकल जाएगा। तो इस तरीके से छिलका निकाल लेना है हमें टमाटरों का। और ये हमारा हो चुका है, इसको हम छन्नी में डाल के स्ट्रेन कर लेंगे इसका पूरा पानी और अभी इसको बघार लेते हैं। तो भाजी को बघारने के लिए हमने एक बर्तन में तीन से चार टेबलस्पून ऑयल को जो है वो गरम कर लिया है। आप चाहे तो मस्टर्ड ऑयल में भी इसको बना सकते हैं। ऑयल जो है वो हल्का सा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे हींग, बिल्कुल आधा छोटा चम्मच हींग इसमें ऐड करेंगे। हींग से इसका फ्लेवर बढ़ जाता है और ख़ुशबू भी बहुत अच्छी आती है। अब मैं इसमें आधा छोटा चम्मच राई ऐड करूँगी। राई को अच्छे से फूलने देंगे। उसके बाद हम इसमें आधा छोटा चम्मच ज़ीरा ऐड कर देंगे। ज़ीरा भी अच्छे से चटक चुका है। तो अब इसमें हम दो मीडियम साइज़ की प्याज को पतला पतला कट करके ऐड कर लेंगे। प्याज ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और प्याज को जो है वो फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा गोल्डन नहीं, बस हल्का सा हमें प्याज को फ्राई कर लेना है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी तीन हरी मिर्ची, जिसको मैंने बीच में से चीरा लगा दिया है, और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देख सकते हैं प्याज जो है हल्की गुलाबी हो चुकी है। अब इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे, इसका छिलका हमने निकाल लिया है। तो यहाँ पर दो टमाटर ले लिए हैं मैंने और टमाटर ऐड करने के बाद इसको चम्मच से इस तरीके से करेंगे ताकि टमाटर तो है पूरे गले हुए। अब बस इसको हमें थोड़ा सा मैश कर लेना है ताकि इसका मसाला बन जाए। तो इस तरीके से करते हुए टमाटर जो है अच्छे से हमारे इसमें मिक्स हो जाते हैं। तो देख सकते हैं आप, बिल्कुल दो मिनट में टमाटर जो है अच्छे से घुल चुके हैं। अब मैं इसमें एक शिमला मिर्च को मैंने मोटे-मोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, ये ऐड कर देंगे। शिमला मिर्च डालने से इसकी ये भाजी का टेस्ट जो है वो बहुत बढ़ जाता है। शिमला मिर्च डालने के बाद भी इसको दो मिनट तक अच्छे से कुक कर लेंगे। अब इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और अब ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच ऐड कर देंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग।
अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे मसाले आपस में अच्छे से मिल जाए। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें एक आलू को पीसेस में कट कर लेंगे। बिल्कुल छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है और ये ऐड कर देंगे। तो भी आप देख सकते हैं अच्छे से हमें इसे मिक्स कर लेना है ताकि आलू को छोटे जितने पीसेस में कट करेंगे उतने जल्दी जो है वो आलू गल जाएंगे, क्योंकि patta gobhi भी हमने उबाल लिया था तो उसको गलाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब patta gobhi हम इसमें ऐड कर रहे हैं और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं कितने अच्छे से है ये पूरी भाजी जो है वो मिक्स हो जा रही है और जिसको बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, झटपट से बनने वाली रेसिपी है। बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में या फिर लंच बॉक्स में आप दे सकते हैं। हल्का सा पानी डालेंगे ताकि आलू जो है वो हमारे सॉफ्ट हो जाए और इसको पाँच से सात मिनट के लिए ढक कर रख देंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर। और ये टेस्टी सी गर्मा गर्म हमारी patta gobhi aloo ki bhaji ready हो चुकी है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।